आज मैं लेके आई हूँ पनीर की एक और बहुत ही बेहतरीन रेसिपी, जिसे हम कढ़ाई पनीर बोलते हैं। कभी ना कभी हर किसी ने कढ़ाई पनीर बाहर में रेस्टोरेंट में या ढाबे में जाके ज़रूर से ऑर्डर किया होगा। आज मैं इसे घर में बना के आपको दिखाऊंगी, वो भी बहुत ही फ्रेश मसालों के साथ। बहुत ही अमेजिंग सा टेस्ट होता है इसका और खाने में बहुत ही यम्मी होती है। तो चलिए देखते हैं इस मज़ेदार सी रेसिपी को कैसे बनाया जाता है।
तो चलिए बनाना शुरू करते हैं। और अगर आप मेरे चैनल पे नए हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें और वीडियो पसंद आए तो ज़्यादा से ज़्यादा इसे शेयर करें और लाइक करें।
अब इसे हम इसमें फ्राई करेंगे। तो फ्राई करना ऑप्शनल है, अगर आपको पसंद हो तभी करें, नहीं पसंद हो तो आप कच्चे पनीर को भी ग्रेवी में डाल सकते हैं। इस तरह से पनीर को फ्राई करने से इसका टेस्ट बहुत ही अच्छा आता है। पनीर डालने के बाद एक से दो मिनट तक आप इसे टच ना करें, इस तरह से पैन को हिला दें ताकि ये अलग अलग हो जाए, एक दूसरे से चिपके नहीं। और थोड़ी देर के बाद जो है ना इसे हल्के हाथों से इस तरह से टर्न कर दे और टर्न करने के बाद वापस से आप एक से दो मिनट जितना इसे फ्राई कर लें। अगर आप पनीर को फ्राई बिना किए डाल रहे हैं ग्रेवी में तो आप क्या करें, गर्म पानी में इसे कुछ देर के लिए भिगो के रखें ताकि जो है ये टूटे नहीं ग्रेवी में जाने के बाद। इस तरह से फ्राई करने से जो है ग्रेवी में जाने के बाद भी पनीर टूटती नहीं है, तो इस प्रोसेस को आप ज़रूर से करें। तो यहाँ पर मैंने बहुत अच्छी तरह से पनीर को फ्राई कर लिया है, देख सकते हैं बहुत ही अच्छा सा कलर आ चुका है। अब यहाँ पे इसे हम निकाल लेंगे। निकालने के बाद जो है सेम पैन में हम बनाएंगे इसकी ग्रेवी। तो देख सकते हैं कितना टेम्पटिंग दिख रहा है ये। अब इसी पैन में हम जो है लाल मिर्च का पाउडर डालेंगे। यहाँ पे गैस को आप बंद कर दें, गैस बंद करके ही लाल मिर्च का पाउडर डालें। हाफ टी स्पून जितना इसमें आप हल्दी पाउडर डालें। उसके बाद जो है इसे आप मिक्स कर लें। मिक्स करने के बाद ही आप गैस को ऑन करें। यहाँ पे मैंने मिक्स कर लिया। मिक्स करने के साथ ही आप देखेंगे बहुत ही अच्छा सा कलर आ जाएगा। इसके बाद इसमें हम प्याज डालेंगे। तो यहाँ पे मैंने दो प्याज को बहुत ही बारीक काट के डाला है, आप भी बारीक ही काट के प्याज को डालें। उसके बाद जो है ना प्याज को हम बहुत अच्छी तरह से भूनेंगे। तो यहाँ पे प्याज को बहुत अच्छी तरह से भूनना बहुत ज़रूरी है। पूरी सब्जी का जो टेक्सचर है प्याज के ऊपर ही डिपेंड करता है। तो यहाँ पे जो है प्याज को आप बहुत अच्छी तरह से भून लें दो से तीन मिनट जितना, और लो फ्लेम पे इसे आप भूनें। उसके बाद जो है ना इसमें हम डालेंगे अदरक लहसुन का पेस्ट। तो यहाँ पे मैं एक चम्मच जितना अदरक लहसुन का पेस्ट डाल रही हूँ। उसके बाद इसे भी आप अच्छी तरह से भून लें एक मिनट जितना, ताकि इसका कच्चापन निकल जाए। तो यहाँ पे जो है इसे एक मिनट जितना आप लो फ्लेम पे ही भून लें। तो इसे भी आप अच्छी तरह से ज़रूर से भूनें। यहाँ पे मैंने अच्छी तरह से भून लिया है। अब इसमें हम डालेंगे बारीक कटा हुआ टमाटर। तो यहाँ पे टमाटर को आप बारीक काट के ही डालें। यहाँ पे मैंने दो टमाटर को बारीक काट लिया है, देख सकते हैं। तो यहाँ पे स्वाद के अनुसार आप नमक डाल दें ताकि टमाटर जो है बहुत अच्छी तरह से जल्दी से गल जाए। और इसे आप मिक्स कर लें। मिक्स करने के बाद जो है ना इसे हम बहुत अच्छी तरह से गलाएंगे, यानी कि टमाटर को हमें मसालों के साथ मैश करना है। तो यहाँ पे आप टमाटर का पेस्ट वगैरह ना डालें, टमाटर को बहुत ही बारीक काट के ही डालें। तो यहाँ पे ढक्कन लगा के आप इसे जब तक भूनें जब तक टमाटर जो है मैश ना हो जाए। तो यहाँ पे देख सकते हैं टमाटर जो है अच्छी तरह से मसालों के साथ गल चुकी है। इसे हम मैश कर लेंगे स्पैचुला से इस तरह से। और मैश करने के बाद जो है ना इसमें हम डालेंगे जो मसाला हमने तैयार करके रखा हुआ है, उस मसाले को इसमें डाल दें। और डालने के बाद मसाले को भी हमें अच्छी तरह से भूनना है दो से तीन मिनट जितना। ऐसे तो हमने पहले मसाले, खड़े मसाले को ही बहुत अच्छी तरह से भून लिया है, फिर भी हम इसे मसालों के साथ दो से तीन मिनट जितना भून लेंगे। तो इसे आप अच्छी तरह से मिक्स कर लें। मिक्स करने के बाद जो है ना ढक्कन लगा के इसे आप दो से तीन मिनट जितना अच्छी तरह से भून लें। तो यहाँ पे फ्लेम को आप लो ही रखें, लो फ्लेम पे ही इसे आपको भूनना है। और बीच बीच में जो है इसे आप दो से तीन बार ज़रूर से चेक कर लें ताकि ये नीचे से चिपके नहीं। दो से तीन मिनट के बाद जो है इसे हम चेक करेंगे। तो यहाँ पे देख सकते हैं दो से तीन मिनट के बाद जो है ना बहुत ही अच्छी सी खुशबू आने लगेगी। इसका मतलब है मसाला जो है बहुत ही अच्छी तरह से भून चुकी है। यहाँ पे देख सकते हैं।
तेल भी जो है सेपरेट हो चुका है। अब यहाँ पे मैं डाल रही हूँ दो चम्मच के आसपास देसी घी। इससे बहुत ही अच्छा टेस्ट आता है, तो इसे आप ज़रूर से डालें। तो यहाँ पे मैंने घी को डाल दिया। उसके बाद जो है ना इसे हम मिक्स करेंगे। मिक्स करने के बाद फिर वापस से हम इसे ढक्कन लगा के दो मिनट जितना पका लेंगे। तो यहाँ पे ढक्कन लगा के आप इसे दो मिनट जितना और पका लें और बीच बीच में आप इसे ज़रूर से चेक करें, क्योंकि ये मसाला जो है नीचे से चिपक जाता है, तो इसे आप ज़रूर से बीच बीच में चेक कर लें। दो मिनट के बाद आप देखेंगे मसाला जो है बहुत अच्छी तरह से भुन चुकी है। इस मसाले को आप जितना भुनेंगे उतना ही टेस्ट उभर के आएगा। तो यहाँ पे देख सकते हैं मसाला का कलर और ये बहुत अच्छी तरह से भून चुकी है। अब इससे ज़्यादा भूनने की ज़रूरत नहीं है। अब इसमें हम डालेंगे कसूरी मेथी। तो कसूरी मेथी को तो थोड़ा सा आप पहले से रोस्ट करके डालें। तो यहाँ पे इसे आप हाथों से क्रश करके डालें इस तरह, तो इसका टेस्ट बहुत ही अच्छा आता है। तो यहाँ पे मैंने डाल दिया एक चम्मच के आसपास। उसके बाद इसे आप मिक्स करें। मिक्स करने के बाद जो है ना इसमें हम डालेंगे पानी। पानी आप अपनी ज़रूरत के हिसाब से डालें, जितनी आपको ग्रेवी चाहिए उस हिसाब से आप पानी डालें। यहाँ पे मैं डेढ़ कप के आसपास पानी डाल रही हूँ। तो यहाँ पे जो है जिस जार में मैंने मसाला को पीसा था उसी जार में मैं पानी डाल के इसमें डाल रही हूँ। तो यहाँ पे मैंने थोड़ा सा पानी डाल दिया। उसके बाद इसे मिक्स कर ले और ज़रूरत होने से थोड़ा सा और इसमें आप पानी डाल दें। तो यहाँ पे मैंने थोड़ा सा और पानी डाल दिया है। टोटल मैंने डेढ़ कप के आसपास इसमें पानी डाला है। तो अगर आपको ज़्यादा ग्रेवी चाहिए तो आप इसमें थोड़ा ज़्यादा पानी डाल सकते हैं। अब क्या करें, इसे आप अच्छी तरह से मिक्स कर ले। मिक्स करने के बाद जो है ना ढक्कन लगा के आप इसे दो से तीन मिनट जितना पका ले, जब तक इसमें एक अच्छी सी बॉईल ना आ जाए। दो से तीन मिनट पकाने के बाद जो है ढक्कन हम खोलेंगे। ढक्कन खोलने के बाद जो है आप देख सकते हैं बहुत अच्छी तरह से उबाल आ रही है। तो यहाँ पे जो है हम क्या करेंगे, पनीर को इसमें हम डाल देंगे। तो यहाँ पे इसे आप मिक्स करें। मिक्स करने के बाद जो है ना जो पनीर हमने फ्राई करके रखा हुआ है उसे आप इसमें डाल दें। तो यहाँ पे मैंने पनीर को डाल दिया है। आप देख सकते हैं ग्रेवी की जो कंसिस्टेंसी है एकदम परफेक्ट है। यहाँ पे पनीर डालने के बाद इसे हमें वापस से दो मिनट जितना और पकाना है। मसाला हमारा पहले से पका हुआ है, बस हमें इसकी ग्रेवी को थोड़ा सा थिक करना होता है। तो यहाँ पे जो है पनीर भी पकी हुई है, तो ज़्यादा इसे पकाने की ज़रूरत नहीं है। दो मिनट जितना आप इसे पका लें और बहुत ही अच्छी सी खुशबू जो है ना पूरे घर में फैल जाएगी। तो यहाँ पे देख सकते हैं कंसिस्टेंसी भी एकदम परफेक्ट है। तो यहाँ पे ढक्कन लगा दे। ढक्कन लगाने के बाद दो मिनट जितना आप इसे लो फ्लेम पे पका ले और दो मिनट के बाद आप ढक्कन खोलेंगे तो आपको यकीन नहीं होगा, ये देखिए कलर कितना बढ़िया आया है और खुशबू जो है ना बहुत ही अच्छी खुशबू आ रही थी। तो आप इस रेसिपी को ज़रूर से एक बार ट्राई करें और बनाने के बाद आपको ये रेसिपी कैसी लगी ज़रूर से मुझे कमेंट बॉक्स में लिख के बताएं। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं ग्रेवी की कंसिस्टेंसी एकदम परफेक्ट है, क्योंकि मुझे इसे चावल के साथ खाना है। अगर आपको रोटी या पराठा के साथ खाना है तो थोड़ा सा और आप इसे पका सकते हैं दो से तीन मिनट जितना, ताकि ग्रेवी जो है थोड़ा सा और थिक हो जाए। ऐसे ठंडा होने के बाद ग्रेवी जो है ना थोड़ा सा थिक हो ही जाएगी, क्योंकि बहुत सारे मसाले इसमें हमने डाले हैं। तो यहाँ पे जो है इसकी खुशबू बहुत ही अच्छी आती है। तो नारियल का बुरादा बिल्कुल भी आप स्किप ना करें, उससे बहुत ही अच्छा टेस्ट आता है।
तो यहाँ पे ये लीजिए बन के तैयार है हमारा एकदम रेस्टोरेंट स्टाइल में कढ़ाई पनीर। तो इस रेसिपी को आप कब बना रहे हैं ज़रूर से मुझे कमेंट बॉक्स में लिख के बताएं। इसके साथ आप रोटी, चावल, पराठा कुछ भी खा सकते हैं, सबके साथ ये बहुत ही टेस्टी लगती है। बनाने के बाद अगर आपको रेसिपी पसंद आए तो ज़्यादा से ज़्यादा फ्रेंड्स एंड फैमिली के साथ वीडियो को ज़रूर से शेयर करें और मुझे सपोर्ट करने के लिए चैनल को ज़रूर से सब्सक्राइब कर दें। तो मिलते हैं नई वीडियो में नई रेसिपी के साथ, तब तक के लिए बाय, टेक केयर।